और हम लोगों की जो जानकारी है वह जानकारी के अनुसार वह फव्वारा था जो हम लोगों ने देखा है उसको बचपन से देखा है पिछले पचास साल से देख रहे हैं। और देखने से हम लोगों ने पूछा उसको इस बात की उत्सुकता होती थी कि यह बीच में क्या है इसका स्ट्रक्चर है। तो यह कहा गया कि यह फव्वारा है। और हम लोगों के संबंध तो ऐसे थे ही पड़ोसी है भाई मस्जिद है हम भी मंदिर से हैं वो मस्जिद तो ऐसा तो पहले कोई विवाद आपस में था नहीं।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं Online News Bharat. वो शिवलिंग नहीं, वो फव्वारा है। मैंने बचपन से देखा है कि वहाँ पर शिवलिंग नहीं बल्कि फव्वारा है। करवट मंदिर के बुजुर्ग महंत के इस दावे के बाद, इस सनसनीखेज खुलासे के बाद पूरा का पूरा खेल पलट चुका है। जी हाँ, गणेश शंकर उपाध्याय जो कि महंत हैं करवट मंदिर के, उन्होंने चौंकाने वाले खुलासे किए हैं जो कि आपके होश फाख्ता करने का काम करेंगे। शिवलिंग वर्सेस फव्वारे की बहस पर विराम लगाने का काम करेंगे। क्या कुछ कहा है मंथ महंत ने, क्या कुछ किए हैं दावे, कैसे किए हैं खुलासे, जानने के लिए इस रिपोर्ट को ध्यान से देखिए। हम आपको बताएँगे कि कैसे ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर बुजुर्ग महंत ने जो कुछ कहा है वो चौंकाने का काम करता है। सबसे पहले आपको वो वीडियो दिखाते हैं जिसमें करवट मंदिर के महंत गणेश शंकर उपाध्याय ने चौंकाने वाले दावे किए हैं। ज्ञानवापी मस्जिद की बहस के बीच महंत ने क्या कुछ कहा है, आप खुद सुन लीजिए।
देखिए वो शिवलिंग कह रहे हैं आकृति उसकी देखने में शिवलिंग जैसी प्रतीत हो रही है। और हम लोगों की जो जानकारी है वह जानकारी के अनुसार वह फव्वारा था जो हम लोगों ने देखा है उसको बचपन से देखा है पिछले पचास साल से देख रहे हैं उसको। हम लोगों का जाना भी होता था बहुत बार सैकड़ों बार गए हैं मस्जिद में और घंटों घंटों वहाँ समय व्यतीत किया है हम लोगों ने। वहाँ जो मौलवी होते थे जो सेवादार होते हैं वहाँ के उन लोगों से बातें भी होती थीं। तो बीच में वो स्ट्रक्चर पहले दिखाई दे हम पहले भी था पहले से है वो कोई आज नया का है नहीं। और देखने से हम लोगों ने पूछा उसको इस बात की उत्सुकता होती थी कि यह बीच में क्या है इसका स्ट्रक्चर है। तो यह कहा गया कि यह फव्वारा है। तो कभी चलते हुए तो हम लोगों ने देखा नहीं उसको जो है पूछा भी इस बारे में कि कभी कब चलता है कैसा इसका फव्वारा देखने में सुंदर तो लगता ही है चलता है। और पुराना फव्वारा है बोले वो लोग कि मुगल काल का है यह फव्वारा। तो मुगल काल का फव्वारा कैसा चलता है अपने घर के सामने मस्जिद है हमारा महंत आवास मस्जिद के ही सामने पड़ता है पीछे। तो हमारा जो महंत आवास का पीछा है वो मस्जिद के ही ठीक सामने है। और 10 मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है हमारे महंत आवास और मस्जिद के बीच में। तो बहुत हम लोगों के संबंध तो ऐसे थे ही पड़ोसी है भाई मस्जिद है हम भी मंदिर से हैं वो मस्जिद तो ऐसा तो पहले कोई विवाद आपस में था नहीं। बहुत भाईचारा था प्रेम था सब लोग जाते थे। वहाँ से मौलवी भी हम लोगों के यहाँ आते थे घंटों वो भी बैठते थे। हमारे पूर्व के जो दादा गुरु थे हमारे यहाँ महंत जी थे उनके पास उनका बैठना होता था बातचीत होती थी। तो ये जो जानकारी हम लोगों को व्यक्तिगत तौर पर है कि वह यही है कि वह फव्वारा था।
तो सुना आपने, महंत गणेश शंकर उपाध्याय का कहना है कि हम बचपन से ज्ञानवापी मस्जिद में जाते रहे हैं, वहाँ खेलते हैं, वहाँ के मौलवियों के साथ बैठते भी रहे हैं। हमने उत्सुकता वक्त पूछा भी है कि वो क्या है, तो हमें बताया गया है कि वो फव्वारा है। कैसे चलता है ये तो हमने कभी नहीं देखा, लेकिन हम बचपन से जानते हैं कि वो शिवलिंग नहीं बल्कि फव्वारा ही है। इसके साथ ही महंत दावा करते हैं कि ज्ञानवापी मस्जिद और महंत आवास में 10 मीटर की दूरी है, रोज का आना जाना है, हमारे पड़ोसी हैं, सांप्रदायिक सौहार्द के साथ हमेशा से रह रहे हैं, आपसी भाईचारे के साथ हमेशा से रह रहे हैं, लेकिन अचानक से जाने ऐसा क्या हुआ कि इतना बड़ा बवाल खड़ा कर दिया गया है। पड़ोसी हैं, रोज का उठना बैठना है, सांप्रदायिक सौहार्द है, आपसी भाईचारा है। मौलवी और महंत कैसे आपस में साथ में खेलते थे, साथ में रहते थे, आप देख सकते हैं। लेकिन अचानक से अब ऐसा क्या हो गया है कि सांप्रदायिक सौहार्द को लगातार बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, ये तो आप बेहतर जानते हैं। कभी शोभा यात्रा पर पत्थरबाजी की जाती है, कभी मस्जिद पर चढ़कर भगवा लहराया जाता है, कभी मुस्लिम को होने के शक में मार दिया जाता है, लिंचिंग कर दी जाती है। ऐसी खबरों का पूरा एक अंबार है। कैसे लगातार खबरें सामने आ रही हैं जिससे सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ रहा है, आप समझ सकते हैं। मस्जिद में शिवलिंग होने का दावा किया जाता है, मस्जिद के मंदिर होने का दावा किया जाता है। ये सब दावे सिर्फ और सिर्फ राजनीति चमकाने के लिए किए जाते हैं, बांटो और फूट डालो और राजनीति के लिए किए जाते हैं। 80 बनाम 20 फीसदी, हिंदू बनाम मुस्लिम करके नेता तो वोट पा रहे हैं, सत्ता पा रहे हैं, कुर्सी पा रहे हैं, लेकिन आपके हाथ क्या लग रहा है आप समझ सकते हैं। बड़े बड़े गोदी मीडिया बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि शिवलिंग पाया गया है, बाबा अवतरित हुए हैं, बाबा मिल गए हैं, शिवजी मिल गए हैं, काशी में शिवजी का अवतरण हुआ था, वहाँ पर शिवलिंग है, स्ट्रक्चर के साथ विश्लेषण किया जा रहा है। लेकिन ये गोदी मीडिया के दावे लग खोखले साबित होते हैं जब वहाँ पर रहने वाले महंत दावा करते हैं कि वो शिवलिंग नहीं बल्कि फव्वारा है। गोदी मीडिया क्या बताएगा, मीडिया क्या आपको बताएगा? जो महंत वहाँ बचपन से रह रहे हैं, बरसों से रह रहे हैं, मस्जिद में जाकर खेलते थे, वो बताएंगे सच कि वहाँ पर क्या था और क्या कर दिया गया है। कैसे आपसी सौहार्द और आपसी भाईचारे के साथ रहते थे, पड़ोसी पाए जाते थे, एक दूसरे के पड़ोसी थे, एक दूसरे से रोज़ का मिलना था, रोज़ का उठना बैठना था। अब वहाँ पर स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। कैसे बैरिकेटिंग लगाकर दीवार खींच दी गई है, कैसे स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है और क्यों बनी हुई है, ये समझना बेहद ज़रूरी है। वहाँ पर रहने वाले लोगों का ये दावा है कि वहाँ पर फव्वारा है, शिवलिंग नहीं है, लेकिन उससे इतर बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं। मीडिया कैमरा लेकर पहुंच रहा है। कैसे खोखले दावों का पूरा एक स्वांग किया जा रहा है, पूरा एक खेल किया जा रहा है, आप समझ सकते हैं। लगातार ऐसी खबरें सामने आ रही हैं, लगातार ऐसे दावे सामने आ रहे हैं कि वहाँ पर शिवलिंग है, मुस्लिमों ने छुपाने की कोशिश की है, मुस्लिम समुदाय ने मंदिर तोड़ा है, मुस्लिम समुदाय हमेशा मस्जिद मंदिरों पर ही बनाता है। इस तरीके के दावों से, इस तरीके की खबरों से सिर्फ और सिर्फ सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, देश को बांटने की कोशिश की जा रही है। आप महंत के दावों से समझ सकते हैं कि बरसों पहले वो जाकर मस्जिद में खेला करते थे, आपसी भाईचारे के साथ रहते थे, मौलवी और महंत साथ साथ रहते थे। क्या अब ये संभव है? अब ये संभव नहीं हो सकता है, क्योंकि अब ऐसे हालात पैदे पैदा कर दिए गए हैं कि आदमी को आदमी का दुश्मन बनाने की कोशिश की जा रही है। लगातार बांटने की राजनीति जारी है, लगातार ऐसी खबरें दिखाई जा रही हैं और आप भी इस जाल में फंसते जा रहे हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ झांसा देने की खबरें हैं कि वहाँ महंगाई, बेरोजगारी, सड़क, बिजली, पानी से आपकी नज़र हटे तो वहाँ से अपना काम करें और अपने वोट बनाकर आगे निकल जाएं। और से आप उलझे रहे मंदिर वर्सेस मस्जिद में, आप उलझे रहे भगवा बनाम हरे में, आप उलझे रहे शिवलिंग वर्सेस फव्वारे में। आप समझ सकते हैं कि महंत ने कैसे सनसनीखेज खुलासे किए हैं। महंत ने बताया है कि काशी के क्या हालात थे और क्या कर दिए गए हैं। महंत ने बताया है कि वो फव्वारा है, शिवलिंग नहीं है। और उन महंत ने बताया है जो कि बरसों से वहाँ पर रह रहे हैं, बचपन से वहाँ पर खेलते थे। आप इस खबर से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी बड़ी खबर है, लेकिन इसको नहीं चलाया जाएगा, इस बाइट को नहीं चलाया जाएगा, इस खबर को आपको नहीं बताया जाएगा। और क्यों नहीं बताया जाएगा ये आप बेहतर जानते हैं। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसके साथ ही सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।